Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic first semester back paper applied physics first के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो आप सभी के बैक पेपर में यही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, इससे ज़्यादा कोई क्वेश्चंस पूछा नहीं जाता है। तो आप सभी इन क्वेश्चंस की प्रिपरेशन जरूर कर लेना। बाकी अगर bteup पेपर पैटर्न में कुछ इधर उधर क्वेश्चंस को करता है तो प्लीज़ नेगेटिव कमेंट मत करना। आप सभी को जितना हो सकेगा सारा कुछ सही सही बताने की कोशिश करूंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने की कोशिश करूंगा। और आप सभी भी इस बात से परिचित हैं कि मैं bteup का पेपर तो नहीं बनाता हूं कि मुझे ऑलरेडी पता होगा कि कौन सा क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में आने वाला है। तो इतना था आप सभी का Applied Physics फर्स्ट के कुछ हमने इंपॉर्टेंट चीज़ों को बताया। बहुत सारे बच्चों का एक डाउट होता है कि जो उनका बैक पेपर होता है वो डिफरेंट होता है अदर पेपर से, मतलब जो नॉर्मल पेपर होते हैं। तो देखिए पेपर पैटर्न सेम है, लेवल भी जो होता है सेम होता है। बच्चों का कहना है कि बैक पेपर थोड़ा सा हार्ड होता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, वो कहने की बातें हैं, ठीक है। सब कुछ सेम होता है, जो भी पैटर्न है, जो भी आपका सब कुछ सेम रहता है, ठीक है। तो उसमें आप सभी को टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री की अगर नोट्स आप सभी चाहिए, महत्वपूर्ण प्रश्न के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स चाहिए, तो अभी आप सभी कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे और ज्वाइन हो सकते हैं। मात्र उन्नीस रुपये में फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों को मिल जाएंगे आप सभी को नोट्स, ठीक है। तो इतना आप सभी के लिए एडवांटेज रहने वाला है। तो चलिए वन बाय वन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने लिए हैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी को नहीं पढ़ना है, तो वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए कौन कौन सा क्वेश्चन आप सभी को पढ़ना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो लिखा है कि कार्नोट इंजन से क्या अभिप्राय है, तो इसको आप सभी को नहीं पढ़ना है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखते हैं ये जो रुद्धोष्म प्रक्रम है और समतापी प्रक्रम है, ठीक है, इस पर टिप्पणी लिखने को एक एक नंबर में कई बार आ चुका है, ठीक है। तो काफ़ी सरल है, आप सभी दो दो लाइन में इसे अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। देखिए आप सभी को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ अगर बता दूं तो वो क्या है कि चाहे ऊष्मागतिकी का द्वितीय नियम पूछ ले, ये काफ़ी इजी रहने वाला है, और चाहे फर्स्ट नियम पूछ ले या चाहे जीरोथ लॉ पूछ ले, ठीक है, इन तीनों को आप सभी अच्छी तरीके से पूछ, तैयार कर लीजिएगा। और मैं बता रहा हूँ कि 99.9% चांस है कि ये दोनों तीनों क्वेश्चंस में एक क्वेश्चंस आपके 5 मार्क्स में इस बार देखने को मिल जाए। तो इस बात का आप सभी ध्यान रखिएगा कि आप सभी को ऊष्मागतिकी का प्रथम, द्वितीय और जीरोथ लॉ पढ़ना है, तृतीय नियम नहीं पढ़ना है, ठीक है। चलिए मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है कि ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम और ऊष्मागतिकी का शून्यांक नियम, तो इस बात का आप सभी ध्यान रखिएगा। टिप्पणी करने का आता है, जैसा कि मैंने ऊपर बता दिया था, दो क्वेश्चन टिप्पणी के लिए, ठीक है। तो इस तरीके की कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो टिप्पणी में आते हैं और ये दो दो लाइन में आते हैं, ठीक है। तो इन्हें आप थोड़ा सा ओवरव्यू ले लीजिएगा, कहीं ना कहीं एक एक नंबर या दो दो नंबर में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, वो है ऊष्मीय प्रसार गुणांक, ठीक है, को परिभाषित कीजिए। और जो नीचे लिखा है ना रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन प्रसार गुणांक, इसमें संबंध, ठीक है।
अल्फा बीटा गामा, ठीक है, इनमें जो संबंध है, ठीक है, इसको आप सभी एकदम बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि इसकी भी उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं। इस सब्जेक्ट में भी लास्ट का ही चैप्टर, दो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। ऊष्मा संचरण की तीनों विधियों को आप सभी अच्छी तरीके से, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा, बहुत सरल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। चालन, विकिरण, संवहन, ठीक है, बहुत सरल कॉन्सेप्ट है, तो आप इसे थ्योरी में तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की, तो वो है आदर्श द्रव किसे कहते हैं और सांतत्य समीकरण लीजिए, ए और ए इंटू बी बराबर कांस्टेंट प्रूव करना है, ठीक है। संपर्क कोण भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, तो इसको भी आप सभी थोड़ा सा देखने की कोशिश करिए। और केस नली में द्रव जो है उन्नयन का सूत्र जो है इसको भी आप सभी देखिएगा, और ये ये जो क्वेश्चन दोनों है वो सेम है, ठीक है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक है। चलिए स्टोक्स का नियम आप सभी जरूर पढ़ लीजिएगा, स्टोक्स का नियम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और रेनाल्ड संख्या का जो कंसेप्ट है छोटा सा है, ठीक है। 2000 के इधर क्या होगा तो आपका टर्बुलेंट होगा, 2000 के ऊपर, 2000 के ऊपर होगा टर्बुलेंट, 2000 से कम होगा आप सभी का जिसे कहते हैं लेमिनार फ्लो कहते हैं, ठीक है, उसके बीच में होगा। तो ये बहुत छोटा सा कंसेप्ट है। अगर मैं रेनाल्ड संख्या जो बता दूं तो ये रो बी डी अपान न्यू, ये इसका फार्मूला होता है रेनॉल्ड संख्या का, ठीक है। यह एक नंबर है, इसमें आपको लिखना है कि यह एक यूनिट लेस नंबर है, ठीक है, यूनिट लेस नंबर है, इसमें मतलब इसका कोई इकाई नहीं है, यूनिट लेस होता है तो इसका एक सिर्फ नंबर निकल कर आता है, वही नंबर आपका रेनॉल्ड होता है, या रेनॉल्ड वैज्ञानिक ने इसका सिद्धांत दिया है या बर्नौली के रूल पे आधारित है, ठीक है। बस यह द्रवों के प्रवाह को, प्रवाह को मापने के लिए होता है कि कौन सा प्रवाह जो है वो लेमिनार है, ठीक है, कौन सा प्रवाह विक्षुब्ध है, कौन सा प्रक्षुब्ध है, ठीक है। तो इतना ही है रेनाल्ड नंबर में, फार्मूला मैंने बता दिया, फार्मूला लिख दोगे एक पन्ना तैयार हो जाएगा, पाँच नंबर तैयार, ठीक है, कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा समझ लेने की चीज़ है, ठीक है। चलिए स्टोक्स का नियम आपने देख लिया। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है वो हो जाता है आपका क्या, बर्नौली का प्रमेय, ठीक है। तो बर्नौली का प्रमेय आप सभी जरूर तैयार कर लीजिएगा, चाहे ये लिख कर आए, चाहे आप सभी को ए बराबर बी बराबर कांस्टेंट लिख कर आए, बात ठीक है सेम होती है। तो इस बात का ध्यान रखिए, मैंने ऊपर इस चीज़ को बता दिया है, ठीक है। तो जितने भी मैंने बता रहा हूँ उतना ही आप सभी को देखना है। पलायन वेग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो एक बार पलायन वेग आप सभी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। इसको आप सभी लेफ्ट कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। पलायन वेग का आप सभी जो वेग का मान है वो बताइएगा कमेंट में, ठीक है। और ये फार्मूला भी आप देख लीजिएगा। और केपलर का तीनों नियम बहुत सरल है, ठीक है। तो केपलर का तीनों नियम आप सभी जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आपका डेरिवेशन टाइप है गुरुत्वीय त्वरण वाला, तो इसे आप ज़्यादा क्रिटिकल हो जाएगा आप सभी के लिए, तो रहन दीजिए, ठीक है।
और अगर मैं बात करूं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की, ठीक है, तो वो कोणीय संवेग को परिभाषित करना हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें तो वो हो जाएगा जड़त्व आघूर्ण और घूर्णन त्रिज्या में परिभाषा, लेकिन इसका आप थोड़ा सा लेफ्ट कर दीजिएगा, ठीक है। मैं लंबे लंबे क्वेश्चंस के बारे में बात करूंगा जो कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है? जड़त्व आघूर्ण संबंधी समांतर अक्षों की प्रमेय और जड़त्व आघूर्ण संबंधी आप सभी के लंबवत अक्षों की प्रमेय, दोनों में से एक प्रमेय पूछे जाने की पूरी उम्मीद की जा रही है इस बार, ठीक है। चलिए, तो इस, इस चीज़ को आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये लंबवत अक्षों की प्रमेय बहुत सरल सरल डेरिवेशन है, इसे आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इनको मैं इसलिए बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए, अगर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें तो वह है कार्य ऊर्जा प्रमेय, ठीक है। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय को आप सभी जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। पूछा तो दो ही नंबर में जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। संरक्षी तथा असंरक्षी बलों से क्या तात्पर्य है, इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। घर्षण वाला चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, सरल भी है, ठीक है, इसको बनाकर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। स्थिति की सीमा में स्थैतिक घर्षण, गतिज की सीमा में गत-, गतिक घर्षण, तो ऐसे हम भी लिख दिया करते थे कभी जब नहीं तैयार हुआ करता था, ठीक है। चलिए, अगर मैं आगे देखूं आप सभी के साथ, ठीक है, तो वो कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा, वो हो जाएगा घर्षण गुणांक तथा घर्षण कोण की परिभाषा, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, वो पूछा ही पूछा जाएगा, वो कौन-कौन सा है, ये देखिए। अभिकेंद्रीय त्वरण, अभिकेंद्रीय बल और रेखीय त्वरण और कोणीय त्वरण में संबंध, मतलब ए बराबर बी स्क्वायर बाई are जो है अभिकेंद्रीय त्वरण, ठीक है। अभिकेंद्रीय त्वरण में अगर बल का गुणा कर दोगे, ठीक है, वहाँ पर तो बस उसमें कुछ नहीं है, एफ बराबर एम ए होता है ना, देखिए एफ बराबर होता है एम इंटू ए, अब ए की वैल्यू है बी स्क्वायर बाई are, तो अगर यहाँ पर हम बी स्क्वायर बाई are कर देंगे ना तो ये हो जाएगा अभिकेंद्रीय बल। पहले ये बल था, ठीक है, नॉर्मल बल था, अब इसमें मैंने अभिकेंद्रीय त्वरण लगा दिया तो ये अभिकेंद्रीय बल हो गया, कुछ नहीं है, ठीक है। ऐसे आप सभी को यहाँ पर भी लिखना है। अगर मैं बात करूँ रेखीय त्वरण की और कोणीय त्वरण में, तो इसका संबंध बहुत ही ईजी है, इसको भी जरूर देख लीजिएगा। और कोणीय और रेखीय वेग में संबंध, तो ये दोनों आप सभी को हंड्रेड परसेंट एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ये बात की मैं गारंटी ले रहा हूँ, ठीक है। चाहे अभिकेंद्रीय त्वरण पूछ लिया जाए, चाहे ये दोनों पूछ लिया जाए, ठीक है। अगर हम बात करें और क्या आ सकता है तो ये आ सकता है, ठीक है। क्या बीमी विश्लेषण की उपयोगिता लिखिए, बीमी समीकरण क्या है, बीमी समांगता के सिद्धांत, ठीक है, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन जो था वो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जो कि मैंने बता दिया है, और इसके लिए आप सभी का धन्यवाद कि आप सभी ने वीडियो को अंत तक देखा है, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगर जो बच्चे अभी फिजिक्स और केमिस्ट्री का हिंदी में नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तुरंत इस नंबर पे कॉल करिए नाइन थ्री सिक्स नाइन जीरो पे, और आप सभी को तुरंत ज्वाइन कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.